Hi everyone, ये वीडियो मैं बनाने जा रहा हूँ कि how to buy your first violin. तो ये बिगनर स्टूडेंट्स जो violin सीखना चाहते हैं तो फर्स्ट violin कैसे और कहाँ से ख़रीदना चाहिए, इससे रिलेटेड सारी बातें बताऊंगा। मेरे कई स्टूडेंट होते हैं जो सीखने से पहले violin ख़रीद लेते हैं कहीं से भी बिना किसी से कंसल्ट किए, और बाद में वो पछताते हैं या जब मैं वो चेक करता हूँ तो पता चलता है कि ये violin ठीक नहीं है। तो इसके लिए मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए, तो मैं स्टेप बाय स्टेप समझा सकता हूँ कि किस तरीके से आपको violin ख़रीदना है, क्या-क्या चीज़ें देखनी है और क्या-क्या करना है। तो जल्दी ही मैं स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बजट सेट करना पड़ता है violin के लिए। इससे पहले मैं बता देता हूँ कि ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो होती है उसको बनाने के लिए उसमें डिटेल इन्फॉर्मेशन अगर आपको देखनी है तो उसमें टाइम लगता है। और मेरे अंदर एक आदत है कि मैं चीज़ों को डिटेल में समझाने की कोशिश करता हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैं सामने वाले को पहुँचा सकूँ। तो मैंने कुछ स्टेप्स बताए, अगर वो सारे स्टेप्स आप फॉलो कर लोगे तो आप एक बहुत अच्छा violin ख़रीद सकते हो शुरुआत में ही, और violin से रिलेटेड आपके कुछ डाउट्स भी क्लियर हो जाएंगे। जब भी हम कोई इंस्ट्रूमेंट ख़रीदना चाहते हैं तो सबसे पहले हम उसका बजट सेट करते हैं और ये ये सोचते हैं कि ये कितने रुपए का आता है। तो सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं बजट से लेके। तो एक छोटा सा आइडिया बताता हूँ कि इंटरनेशनल जो फॉर्मेट है, जो थ्योरी है violin की, कि violin कितने रुपए का आता है, तो मैं उसमें तीन कैटेगराइज किया गया है violin को। 20 से पच्चीस हज़ार तक के जितने भी violin हैं वो बिगनर लेवल में आते हैं, और तीस पैंतीस हज़ार से लेके साठ सत्तर हज़ार रुपये तक के जितने भी violin हैं वो इंटरमीडिएट में आते हैं, और प्रोफेशनल लेवल के violin जो हैं वो अस्सी हज़ार रुपये या सत्तर हज़ार रुपये से भी मान सकते हैं। अलग अलग जगह पर डिपेंड करता है कैसा violin कहाँ से लिया है, उसके ऊपर के लिए सीरीज आती है। और ऊपर की कोई लिमिट नहीं है, ये लिमिटलेस है, because violin दुनिया का सबसे महंगा इंस्ट्रूमेंट भी है। आपको ये भी बता देता हूँ कि जो अभी लास्ट violin जो दुनिया में सबसे महंगा ऑक्शन नीलामी में बिका था, उसकी जो प्राइस थी, आप सरप्राइज़ हो जाएंगे, सेवनटीन मिलियन डॉलर, ये करोड़ों में बैठती है। तो वो सेवनटीन मिलियन डॉलर तो बहुत ज़्यादा हो गया, उसके बारे में सोचना नहीं है। अब हमें सबसे पहले देखना है कि बिगिनर के लिए बजट कितना होना चाहिए। तो मैं तो मैं स्टार्ट करूँगा इस चीज़ से कि अगर आपको बजट की प्रॉब्लम है, आपको फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, तो आपके लिए बजट सोचने का बनता है। और अगर आपको बजट की दिक्कत नहीं है, आपके लिए फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं है, कुछ लोग वेल सेटल्ड भी होते हैं जो कि violin शुरू करते हैं काफ़ी एक एज के बाद करते हैं फिर बाद में, तो मैं उनको सजेस्ट करूंगा कम से कम बीस पच्चीस हज़ार रुपये का violin आप लें, क्योंकि violin जो है आपके लिए थोड़े समय के लिए नहीं होता। कुछ लोग होते हैं जिनके पास पैसा भी अच्छा खासा होता है, लेकिन वो violin ये सोचते हैं कि कुछ टाइम के लिए क्या पता मैंने सीखा नहीं सीखा, आगे जाकर मैं सस्ता सा violin ले लेता हूँ। तो आप ज़्यादा सस्ते के बारे में ना जाएँ, मैं ये भी नहीं करा कि बहुत महंगा लें, लेकिन सस्ता violin के चक्कर में ना पड़ें। और होता क्या है कि violin की तो लाइफ ह्यूमन लाइफ से भी ज़्यादा है। violin की हंड्रेड हंड्रेड ईयर की लाइफ होती है और भी ज़्यादा थ्री हंड्रेड ईयर तक की लाइफ होती है। ओके, तो जब आप violin की प्राइस के बारे में देखेंगे तो आपको सबसे सस्ता violin जो स्टार्टिंग प्राइस मिल जाएगा वो तीन हज़ार रुपये से मिल जाएगा। लेकिन वो तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार रुपये का, पाँच हज़ार रुपये का violin आप ना ख़रीदें, ये मेरी रिकमेंडेशन है। होता क्या है कि जो सबसे छोटे स्टार्टिंग मॉडल जो होते हैं violin के, साइज़ में नहीं, पैसे में जो छोटे सस्ते मॉडल होते हैं उनमें टेक्निकल कमियां होती हैं। टेक्निकल कमियों से क्या होता है कि आप प्लेइंग करना सीख रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा एक टास्क होता है और आपको पहले से ही उसमें टेक्निकलिटी में दिक्कत आए, उसकी ट्यूनिंग अनट्यूनिंग होती है, बार बार आपको ट्यून नहीं कर पाते हैं और और भी कुछ इशू आ जाता है उसमें, क्रैक हो या कुछ भी हो, तो वो आपके लिए रोज़ का एक हॉरेबल बन जाता है और आपके लिए एक एक अलग सरदर्दी हो जाती है। तो कम से कम छः सात हज़ार रुपये का violin में इन्वेस्ट ज़रूर करें, आपका बजट टाइट है तब भी। अब होता क्या मैं बताता हूँ आपको, एक साइज साथ के साथ मैं एक इंसिडेंट बताता हूँ। दो violin आप देख रहे हैं अभी मेरे पीछे, एक ये violin है और एक ये violin है। अब ये जो violin है, इस violin के अंदर जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स में ही कमी थी, ये मेरा फर्स्ट violin है जो मैंने खुद ख़रीदा था। इससे पहले सीखने के लिए मेरे पास एक और violin था जो मेरे ब्रदर ने दुबई से ला के दिया था। अब ये violin की विड्थ देखिए, अगर आप देख सकते हैं तो इसकी जो विड्थ है ना, ये वाली विड्थ, ये जितनी होनी चाहिए उतनी नहीं है, उससे कम है। अब पता नहीं जो मैन्युफैक्चरर है उसने पता नहीं क्या सोच के ये बनाया। और ये इंडियन violin है। दूसरा violin मेरे पास ये है, इसकी देख सकते हैं ये विड्थ उसके कंपैरिजन में ज़्यादा है, यानी कि ये ये ज़्यादा नहीं है, ये जितनी होनी चाहिए उतनी ही है, एक्चुअल है। तो इस तरह की कई सारी कमी, इसकी नेक भी टेढ़ा था, काफ़ी चीज़ें थी। तो violin जो महंगे होते हैं उनमें साउंड क्वालिटी का डिफरेंस होना चाहिए, ना कि ये जो बेसिक टेक्निकलिटी होना चाहिए। फॉर एग्जांपल आपको शर्ट लेते हैं, आप सौ रुपये की भी शर्ट लेते हैं, डेढ़ सौ की भी लेते हैं, तो उसमें जो छः बटन होने चाहिए वो पूरे होने चाहिए। उसके अलावा उसका फैब्रिक कितना क्वालिटी वाइज है वो डिपेंड करता है महंगे होने पर। तो फाइनल बात करते हैं बजट। आपको अगर आपका बिल्कुल बजट टाइट है तो छः सात हज़ार रुपये तक का violin ले सकते हैं, और आपका थोड़ा सा बजट ठीक है तो आप दस से पंद्रह हज़ार का ले सकते हैं, और आपको कोई प्रॉब्लम है ही नहीं तो पच्चीस तीस हज़ार रुपये से ऊपर का इम्पोर्टेड violin आप ख़रीदें। स्टार्टिंग में भी ख़रीद सकते हैं और आप इंटरमीडिएट हैं तब भी ख़रीद सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन आता है कि kis size ka violin लेना चाहिए, है ना। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि violin का साइज़ भी तो मैटर करता है। तो violin के अंदर तीन चार साइज़ आते हैं। जो बेसिक स्टैंडर्ड साइज़ होता है violin का वो होता है फोर बाई फोर का। Four by four full size होता है। सेवन एट ईयर से एबव के जितने भी लोग हैं, बच्चे हों या बड़े हों, सेवन एट ईयर के बाद के लोग उसको फुल साइज़ violin को ही ख़रीदें। और सेवन एट ईयर से कम के हैं तो उसके अंदर एक थ्री बाई फोर का ऑप्शन आता है और वन बाई टू का ऑप्शन आता है। तो वन बाई टू बिल्कुल छोटा हो गया, थ्री बाई फोर थोड़ा बड़ा हो गया और four by four full size हो गया। तो छोटे बच्चे हैं, छः साल, पाँच साल के, छः साल के या चार साल के, आप उनसे बिल्कुल शुरुआत कराना चाहते हैं तो छोटे साइज़ का violin खरीदें। तो साइज़ बहुत मैंने आपको क्लियर बता दिया कि साइज़ का क्या है। फोर बाई फोर इसका मेन साइज़ होता है, आप कहीं भी डिस्क्रिप्शन में देखें साइज़ क्या है। तीसरा क्वेश्चन मैंने इसमें रखा है कि violin इलेक्ट्रिक ख़रीदें या अकुस्टिक। तो मैं थोड़ा सा दिखा भी देता हूँ।
ये मेरा जो violin है, ये दोनों ही violin आप यहाँ पर रखे होंगे, ये दोनों अकूस्टिक violin है। अकूस्टिक इन द सेंस होता है, इसमें जो साउंड होता है इसकी हॉलो बॉडी होती है, एफ होल में साउंड जाता है और नेचुरली साउंड प्रोड्यूस होता है। इसके अंदर कोई प्लग इन इलेक्ट्रिक सर्किट की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो ये अकूस्टिक violin होता है। स्टूडेंट को अकूस्टिक violin ही सही चाहिए होता है, इलेक्ट्रिक की ज़रूरत नहीं होती है। अब फोर्थ क्वेश्चन आता है कि violin खरीदे कहाँ से। देखिए, ख़रीदने के लिए दो ऑप्शंस होते हैं, ऑफलाइन और ऑनलाइन। ऑफलाइन के अंदर मैं दिल्ली एनसीआर की मेरे को नॉलेज है, जहाँ पे मैं ज़्यादातर समय रहा हूँ। तो दिल्ली एनसीआर में आप आ, एक फर्टाडोस है जिसका इंटरनेट पे एड्रेस मिल जाएगा, फ़ोन नंबर मिल जाएगा। फर्टाडोस लाजपत नगर में है। भार्गवा म्यूजिकल स्टोर दरियागंज और लाजपत नगर दोनों में है, दोनों एक ही कंपनी के, एक ही ओनर के हैं, वो दो ब्रांच हैं। और तीसरा है राज म्यूजिकल, जो ऑफलाइन, ये भी ऑफिस ऑफलाइन स्टोर है, इनका वेस्ट पटेल नगर में है। ये तीनों ठीक है, जहाँ पे मेरा जाना आना फ्रिक्वेंटली बना रहता है। भार्गवा म्यूजिकल सबसे ज़्यादा ऑप्शन रखता है violin के अंदर, सबसे अच्छी इसके पास रेंज भी है, सत्तर अस्सी हज़ार ऑलमोस्ट एक लाख रुपए तक का violin है उनके पास। बट वो थोड़ी सी कॉस्टली देते हैं, कोई भी चीज़ उनकी प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा होती है, मुझे ऐसा फील होता है, बहुतों को भी ऐसा लगता है, बट चीज़ एक नंबर की होती है प्रॉपर बिल के साथ। इसके अलावा अब ऑनलाइन की बात करें तो ऑनलाइन में सबसे पहले ऑप्शन आता है आपके पास अमेज़ोन। अमेज़ोन से आप, मैं उसको रिकमेंड नहीं करूँगा, अमेज़ोन से गलत नहीं है, लेकिन अमेज़ोन पे बहुत सारे सेलर हैं, कौन कैसा बेच रहा है किसका क्या पता नहीं, बाकी आप अपने देख सकते हैं क्या करना है। उस और, और भी कुछ सेलर्स हैं तो, और हाँ एक और बताना भूल गया, ऑन स्टेज डॉट कॉम, ये इनका ऑनलाइन और ऑफलाइन स्टोर भी है। ऑफलाइन स्टोर भी इनका भी लाजपत नगर में और नोएडा सेक्टर 18 में है। तो ऑन स्टेज डॉट कॉम से भी violin खरीद सकते हैं आप। तो फिफ्थ क्वेश्चन हमारा रखा है हमने कि कौन सी कंपनी का violin खरीदना चाहिए, ब्रांड क्या होना चाहिए। तो ब्रांड violin के समझना बहुत एक मुश्किल काम है, ये भी अपने आप में एक चैलेंज है। बट फिर भी मैं बेसिकली कुछ ब्रांड्स हैं जो इंडिया में अवेलेबल हैं जो बता देता हूँ। एक ग्रेनाडा कंपनी के violin, जो ये मेरा violin है ग्रेनाडा कंपनी का, ग्रेनाडा की ईजिली मिल जाती है ऑफलाइन स्टोर पे, भार्गवा पे स्पेशली, और फर्टाडोस पे मिल जाती हैं। ग्रेनाडा के अलावा स्टेंटर एक बहुत अच्छा ब्रांड है, ये इम्पोर्टेड होता है और मैन्युफैक्चरिंग इसकी चाइना में होती है। स्टेंटर का violin आपको मिले, वो स्टार्टिंग रेंज उसकी सात आठ हज़ार का भी कोई है, दस पंद्रह हज़ार का भी है, तीस हज़ार का भी है, तो आप स्टार्टिंग मॉडल कोई भी ले सकते हैं। स्टेंटर का आंख बंद करके ले लो, देख देख के मतलब चेक करके। ग्रेनाडा है, स्टेंटर है, कैप्स का मुझे पसंद नहीं है, कैप्स भी बहुत आसानी से अवेलेबल, अब सबसे ज़्यादा आपको आसानी से कैप्स मिलेगा। कई और कंपनियां हैं, माइंड क्राफ्ट है वगैरह वगैरह, कई कई सारे हैं, तो ये आपको जहाँ पे ऑप्शन सही मिलता है आप ले सकते हैं। तो इस तरह से कुछ ब्रांड हैं, और वैसे बड़े ब्रांड जो हैं वो आपके बजट में, यानी कि आप जो बीस पच्चीस हज़ार तक का बजट है उसमें आएंगे ही नहीं, वो उसके ऊपर ही आते हैं।
अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि violin के साथ एक्सेसरीज़ क्या लेना चाहिए और violin के साथ इंक्लूडेड एक्सेसरीज एक्सेसरीज़ क्या आती है। तो दो एक्सेसरीज तो violin के साथ इंक्लूडेड आती हैं जो मैं दिखा देता हूँ पहले। हर violin के साथ आपको एक रोज़न मिलेगी, ये रोज़न होती है। ये मेरे पास डी अडारियो कंपनी की है, ये एडिशनल आपको आफ्टर मार्केट लेनी पड़ेगी। ये करीब three hundred forty rupees, three three hundred fifty rupees की आती है और भी महंगी आती हैं कई सारी। तो ये आपको साथ में नहीं मिलेगी और कोई भी रोज़न मिल सकती है। इसका यूज़ क्या होता है? इसका यूज़ ये होता है कि इस तरह से आपको इसका ये ये प्रोडक्ट होता है, वैक्स वैक्स होता है एक तरीके से, इस हेयर पर इसको लगाना होता है। इसी के बाद ये साउंड प्रोड्यूस करता है। तो रोज़न हो गई इंक्लूडेड एक्सेसरीज में। और दूसरा होता है violin का केस। कोई भी violin आपको नेकेड नहीं मिलेगा या पन्नी में करके आप सोचते हो कोई जानते नहीं हो तो पन्नी में करके ऐसे नहीं मिलता या कार्डबोर्ड में भी नहीं मिलता। violin को एक, एक violin केस के साथ ही प्रोवाइड किया जाता है। तो थोड़ा सा आइडिया देने के लिए मैं दिखा देता हूँ। इस तरह का ये केस है, ये एक नॉर्मल केस है जिसकी बाज़ार में अलग से ख़रीदते हैं तो बारह पंद्रह सौ रुपये, सोलह सौ रुपये, हज़ार बारह सौ रुपये इतनी कीमत इसकी पड़ती है। तो ये ऐसा केस साथ में आता है बिगनर violin के साथ। और जो बहुत जो बहुत महंगे महंगे violin होते हैं उनके साथ अच्छा वाला भी आता है। केस कार्बन फाइबर के भी आते हैं जो कि बीस पच्चीस हज़ार रुपये तक के भी आते हैं, जो काफ़ी रेगुलर ट्रैवल के लिए अच्छे रहते हैं। अब इंक्लूडेड ऐसे एक्सेसरी के ऑप्शन खत्म हो गए पूरे कि आपको रोज़न मिलेगी और केस मिलेगा, violin मिलेगा, ठीक है। violin के साथ ये violin का सेट ही हो गया, तो मैं अलग से भी बता देता हूँ, फिर भी बो के साथ होना चाहिए। बो कहते हैं इसको, हिंदी में गज भी कहते हैं। बो इन द सेंस धनुष, धनुष को इंग्लिश में बो कहते हैं, तो इसको भी नाम बो रखा हुआ है क्योंकि धनुष जैसे ही इसकी शेप होती है। अब मैं बताने जा रहा हूँ कि आफ्टर मार्केट एक्सेसरीज कौन सी होती है जिसको लेना ज़रूरी है साथ में। पहली चीज़ तो आप जब भी violin ख़रीदते हैं आप एक एडिशनल स्ट्रिंग का सेट लीजिए, स्ट्रिंग बोलते हैं इसको, स्ट्रिंग का एक सेट ज़रूर लीजिए क्योंकि स्ट्रिंग ऐसी चीज़ है जो मेंटेनेंस जिसका होता है और वो रेगुलर टूटती है, ख़ासतौर पे ई स्ट्रिंग टूटता रहता है। इसके अलावा एक्सेसरीज में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल इस चीज़ का ये है शोल्डर रेस्ट। ये आपको अलग से लेना पड़ेगा। तीन सौ चार सौ का भी मिलता है, वही वही बात बताऊंगा कि तीन सौ चार सौ पाँच सौ वाला मत लीजिए। ये वाला जो मेरे हाथ में है ये एक हज़ार का मैंने ख़रीदा था, तो अब आसपास ही कीमत होती है, अमेज़ोन पे मिल जाएगा। ये अच्छा है, इसकी लॉन्ग लाइफ है, चार साल से मेरे पास है, तो अभी तक कुछ नहीं हुआ इसका। तो शोल्डर रेस्ट ज़रूर साथ में लेना है आपको अलग से। और दूसरी ज़रूरी एक्सेसरीज़ ये म्यूटर लेना है। अगर आपको चा, चाहते हैं कि साइलेंट प्रैक्टिस करें, ये क्या करता है, violin की साउंड को रिड्यूस करता है, पूरी तरह साइलेंट नहीं करता है। मैं आपको इसका डेमो भी देता हूँ छोटा सा। अभी मैं दो साउंड सुनाऊंगा विदाउट यूजिंग म्यूट और फिर यूजिंग म्यूट, है ना। तो ये सादा इसकी नॉर्मल साउंड है।
तो इस तरह से थोड़ा सा साउंड है। अब मैं इसको म्यूट को लगाने के बाद साउंड सुनाता हूँ, कितना फ़र्क आएगा आप देख सुन सकते हैं। तो आपको आइडिया लग गया होगा कि कितना फ़र्क आता है म्यूट में और उसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि violin इम्पोर्टेड ख़रीदें या मेड इन india ख़रीदें। ये भी एक समझने वाली और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, जितने भी violin india में बनते हैं उन violin के लिए मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि इंडियन violin नहीं ख़रीदें आप, सस्ते भी मिल जाते हैं और कभी-कभी अच्छे भी मिल जाते हैं। ये आपका लक भी है और आपको सही सेलर, सही मैन्युफैक्चरर से आपका कांटेक्ट हो पाता है तब। कुछ कोलकाता में, कुछ रामपुर में मैन्युफैक्चरर्स हैं india में violin के, और कुछ चेन्नई में भी हैं और, और भी कहीं होंगे जो मुझे नहीं पता। तो इम्पोर्टेड violin, सॉरी, ये मेड इन india violin खरीद सकते हैं, कोई बात नहीं, आपको लो बजट में तो प्रॉब्लम है नहीं, बस उसके टेक्निकल चीज़ें जो होती हैं। अभी मैं आपको लास्ट क्वेश्चन में बताऊंगा कि violin सब कुछ खरीद होने के बाद जब ख़रीद लिया तो चेक कैसे करें कि आपका violin ठीक है या नहीं है। यानी कि अगर आपने ऑनलाइन भी मंगाया तो आप उसको ठीक, ठीक है तो रख सकते हैं, और नहीं तो वापस करने का ऑप्शन है तो वापस कर सकते हैं। एक चीज़ तो मैंने बताई, मेड इन india ले सकते हैं आप, मेड इन india के ऑप्शंस मिल जाते हैं कई सारे, लेकिन मेड इन india को आप प्रेफर ना करें। मैं यही प्रेफर करूँगा, भले ही आप मेड इन चाइना लें, क्योंकि वो कम प्राइस के अंदर भी अच्छा violin देते हैं। ये अब लास्ट जो क्वेश्चन है वो ये होता है कि आपको violin ये कैसे चेक करना है कि violin जो मेरे पास है वो ठीक है या नहीं। तो कुछ पॉइंट्स मैं बताता हूँ कैसे होते हैं। सबसे बेसिक चीज़ आपको ये देखनी है violin में, ये जो ट्यूनर है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये चार ट्यूनर हैं, फाइन ट्यूनर कहते हैं इसको। ट्यूनर ये भी है, ये पैग है, ये फाइन ट्यूनर है। तो फाइन ट्यूनर ईजीली मूव कर रहा हो दोनों साइड, अप और डाउन, तो दोनों साइड अगर वो मूव कर रहा है ईजीली तो ये ठीक है। दूसरा, ये जो ब्रिज है, इसको ब्रिज बोलते हैं, इसका कर्व इतना होना चाहिए कि किसी भी स्ट्रिंग के बीच में भी अगर इस violin की बो चलती है तो दूसरे स्ट्रिंग को टच ना करे। अब शुरुआत में आप जानते नहीं प्ले करना तो आप इसको समझ नहीं पाएंगे, ये बाद में एडजस्ट हो भी जाता है, आप टीचर से मिलेंगे वो अपना कर देंगे कोई भी। और आपको ये देखना है कि ये जो फिंगर बोर्ड है थोड़ा सा एरोप्लेन टेक ऑफ वाली पोजीशन में होना चाहिए, यानी कि बिल्कुल फ्लैट नहीं होना चाहिए। इसके लिए एग्जाम्पल मैं बताता हूँ। अगर ये violin ठीक है तो ये इसका स्क्रॉल और ये पीछे का ये जो पार्ट है ये टच होगा, ये हवा में रहेगा। आप अगर वीडियो में देख पा रहे हैं तो ये देखिए, यहाँ पर मेरी उंगली के घुसने जितना गैप है, ये पार्ट टच है और ये वाला पार्ट टच है, तो ये वाला पार्ट टच नहीं है, इसका मतलब ये violin ठीक है। अब मैं दूसरा वाला दिखाता हूँ, इसका क्या है, देखिए दोनों में ही शोल्डर रेस्ट नहीं लगा हुआ है। इसको देखें, ये पूरा, ये पहले फ्लैट था लेकिन इसको मैंने करवाया है, ये कलकत्ता के किसी जो रिपेयर करते हैं violin उनसे मैंने कराया है, पहले ये बिल्कुल फ्लैट था। तो ये चीज़ देखनी, ये इंडियन है और ये इम्पोर्टेड है। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखनी है कि violin के अंदर एफ होल के अंदर एक लकड़ी जैसा एक कुछ पिलर होता है जिसको साउंड पोस्ट बोलते हैं, वो आपको शायद इसमें ना दिखाई दे, लेकिन आप ऐसे साइड से ऐसे झांकेंगे तो दिख जाएगा, वो लगा होना चाहिए। कई बार आप ऐसे हिला के देखें violin को, जब भी आप ख़रीदें violin ऐसे हिला के देखें, अगर साउंड आ रही है, कोई चीज़ ऐसा लग रहा है आपको कुछ गिरा हुआ है, तो चांस है कि वो पिलर जो होता है जिसको साउंड पोस्ट कहते हैं वो गिरा हुआ है, वो गिरा हुआ होगा तो आपको उसको लगाना तो समझ लो बहुत ही मुश्किल काम है, और उसको रिपेयर करने वाले भी बहुत ही कम मिलेंगे, कहाँ मिलने वाले हैं कोई। दिल्ली में भी एक भी रिपेयर करने वाला मैंने अभी तक नहीं देखा, ठीक है। दिल्ली में जो violin ठीक होते हैं वो कलकत्ता से सही करने आते हैं। तो अंदर पिलर होना चाहिए। फाइन ट्यूनर चेक कर लिया आपने, इसकी पोजीशन देख ली, क्रैक वगैरह कहीं पे ना हो। एक मेरे से गलती हो गई थी, ये मैंने जो violin लिया था आप ध्यान से देखिए, इसमें एक क्रैक था और ये जो उस टाइम पे दिख नहीं रहा था, लेकिन अभी ये थोड़ा सा बढ़ गया है। तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं, इससे साउंड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। इसके अलावा मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ आपको ये देखनी है, violin की बो। बो आप चेक करिए कभी भी, तो वो बो का सबसे सिंपल तरीका बताता हूँ। जब ये बो देखेंगे आप तो कर्व होना चाहिए इसके अंदर। आप देख रहे हैं इसके अंदर एक कर्व है, यहाँ से बीच में डाउन है और इधर से उठा हुआ है और कोने से उठा हुआ है। तो ये कर्व होना बहुत ज़रूरी है, इससे कंट्रोल मिलता है प्ले करने के लिए। और ये जो जो अलग अलग धागे दिख रहे हैं, ये घोड़े की पूंछ के बाल से बनता है। एक्चुअल जो हेयर होता है वो घोड़े की पूंछ के बाल का होता है और सिंथेटिक भी आते हैं। तो जनरली आपको ये मिल जाएगा थोड़े बहुत ठीक violin के अंदर। ये देखें, और जब भी आप violin को देखेंगे तो ये देख लीजिए, अगर ये बिल्कुल स्ट्रेट होता है तो वो बो मत लीजिए, किसी काम की नहीं है वो। ये कर्व है तो ठीक है। और यहाँ पर एक नट मिलेगा आपको, स्क्रू, स्क्रू इसको लूज़ करेंगे तो ये लूज़ होता जाएगा, टाइट करेंगे टाइट होता जाएगा। ये वेदर कंट्रोल के लिए होता है, क्योंकि गर्मियों में ये टाइट होता है, ऑटोमेटिकली आपको लूज़ करना होता है, और सर्दियों में ये लूज़ होता है तो टाइट करना होता है। तो बो को ध्यान से देखेंगे, बो बिल्कुल वैसे सीधी होना चाहिए और कर्व होना चाहिए इसमें। तो बो चेक कर लिया आपने, violin चेक कर लिया। तो बिगिनर होते हुए आप एज ए बिगिनर आप इतनी ही चीज़ें चेक कर सकते हैं, और डिटेल में आप नहीं चेक कर पाएंगे, तो उसके लिए आपको अपने violin टीचर से, गुरु से मिलना पड़ेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। तो मैंने <clears throat> आई होप कि मैंने कोशिश की है violin के लिए जितना हो सकता है कि मैं बिगिनर को एक सजेशन दे पाया हूँ और बता पाया हूँ कि कैसा violin आपको ख़रीदना है फर्स्ट टाइम में। तो ठीक है, इस तरह से इसी के बाद वीडियो ख़त्म करते हैं। और अगर आपको आगे भी violin से रिलेटेड वीडियो चाहिए और आपको कोई कोई भी चीज़ जाननी है या violin ट्यूशन लेना है, ऑनलाइन क्लास लेनी है, तो मुझसे संपर्क कर सकते हैं। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक भी कीजिए, और भी और भी मेरे जो म्यूज़िक प्लेइंग के वीडियोज़ हैं आप देख सकते हैं इसी इसी चैनल पर। Till then bye bye.